Hello students, welcome to Study Center with Devrishi Bhardwaj. Today's math question for you is, Radha made a picture of an aeroplane with colored paper as shown in figure. Find the total area of the paper used. देखो हमको ये फिगर एक डायग्राम दे रखा है, ठीक है। हमको ये बताना है कि इसको बनाने में Radha ने कितना पेपर यूज़ किया है, उस पेपर का एरिया कितना है, ये हमको बताना है। तो देखो क्या क्या गिवन है इसमें। इसमें हमको गिवन है ये वाली साइड गिवन है, और ये हमको दिख रहा है ये भी साइड ऐसी ही बनाई है उसने, तो ये भी फाइव है, ये भी फाइव है, और ये, ये वन है, ये यहाँ पे लिखा हुआ नहीं, यहाँ पे ये वन है, ये वाला जो पार्ट है ये छोटा सा जिस पे मैं कर रहा हूँ ये वन है, ठीक है। इसके अलावा ये सिक्स है, ये वन पॉइंट फाइव है, तो जैसे six and one point five यहाँ पर गिवन है, ऐसे यहाँ पर भी है, ये एक जैसा ही सिक्स है एंड ये वन पॉइंट फाइव हो गया, और इसकी यहाँ से यहाँ तक की लेंथ दे रखी है सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है। ऐसे नीचे देखो, नीचे क्या दे रखा है, ये ट्रेपेजियम दे रखा है ये वाला पार्ट, इसमें हमको क्या गिवन है, ये वन पता है, ये दोनों साइड वन वन की है और नीचे वाली साइड टू की है, तो हमको इतना सब पता है। अब हमको बस इसका एरिया फाइंड करना है। तो एरिया फाइंड देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले हम, हमने इसको पार्ट्स में ब्रेक कर दिया है, ये फर्स्ट पार्ट, ठीक है, ये सेकंड पार्ट, ये थर्ड पार्ट, ये फोर्थ पार्ट, ये फिफ्थ पार्ट। अगर हम इन सभी पार्ट्स का एरिया फाइंड करके उन सभी एरियाज को ऐड कर दें तो हमको टोटल एरिया पता चल जाएगा। तो यही हमको इसमें करना है। तो देखो सबसे पहले हम इस वाले पार्ट का, फर्स्ट पार्ट का एरिया फाइंड करते हैं। तो अगर हमको क्या लगाना है, इसमें herons formula लगाना है, तो हमको तीनों साइड्स पता होनी चाहिए। तो ये पता है हमको फाइव है, ये पता है हमको फाइव, और मैंने ये भी बता दिया कि ये वन है, ठीक है, ये भी वन है। तो अगर हम herons formula लगाएंगे तो क्या करेंगे, five and one six and one seven, total perimeter इसका triangle का सेवन है, सेवन का हाफ हो गया एस फाइंड करने के लिए थ्री पॉइंट फाइव। अब इसको हम क्या करेंगे, यूज़ करके इसका, नहीं ये हो गया फाइव, ये हो गया, ये भी फाइव होगा ना, फाइव एंड फाइव टेन, और ये हो गया one, eleven, eleven, eleven by two कितना हो गया, टोटल पेरीमीटर कितना आ गया इलेवन, उसका हाफ करके एस फाइंड करेंगे तो हो जाएगा इलेवन बाई टू, तो इलेवन बाई टू कितना हो गया फाइव पॉइंट फाइव। अब फाइव पॉइंट फाइव, अब herons formula लगाते हैं, ये फाइव पॉइंट फाइव, ये फाइव पॉइंट फाइव में से ए को माइनस करेंगे, ए की वैल्यू कितनी है फाइव, ए की भी वैल्यू फाइव है, बी की वैल्यू भी फाइव है, सी की वैल्यू वन है। तो फाइव पॉइंट फाइव में से फाइव को माइनस किया पॉइंट फाइव, इसको भी माइनस किया यहाँ पर पॉइंट फाइव, और इसमें से वन को माइनस किया तो फोर पॉइंट फाइव, ऐसे। या आप इसको ऐसे eleven by two, one by two, one by two, nine by two ऐसे भी लिख सकते हो, कैसे भी कर सकते हो। तो सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा इसका area three by four under root eleven, ठीक है, three by four under root eleven. देखो अगर आपको अंडर रूट इलेवन को सॉल्व करना है तो आप खुद से करोगे, ठीक है ना, आप अंडर रूट इलेवन को सॉल्व करोगे और थ्री बाई फोर की मल्टीप्लाई करोगे तो आपको इसका एग्जैक्ट आंसर पॉइंट्स में डेसिमल्स के टर्म में मिल जाएगा। ओके, तो ये हमने इसका एरिया फाइंड कर लिया। अब चलो हम बात करते हैं इन साइड्स की, कर लेते हैं पहले। एक ये triangle है और एक ये triangle है, दोनों एक जैसे हैं। हम किसी एक को भी फाइंड कर लेंगे तो उसका डबल कर देंगे, दोनों के आंसर पता चल जाएंगे, इस वाले का भी और इस वाले का भी। तो चलो ये देखो triangle है और ये राइट एंगल triangle हमको दिख रहा है। हमको क्या पता है, ये सिक्स पता है बेस और ये परपेंडिकुलर वन पॉइंट फाइव। क्या होता है फॉर्मूला राइट एंगल triangle का एरिया फाइंड करने के लिए? One upon two base into height, one upon two into six into height है वन पॉइंट फाइव। तो मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, वन अपॉन टू। देखो मैं करके दिखाता हूँ आपको यहाँ पर, अगर मैं करता हूँ वन अपॉन टू इंटू ये सिक्स एंड दूसरी है वन पॉइंट फाइव। अगर मैं इसको सॉल्व करूँगा तो कितना आएगा, टू से ये कट गया थ्री टाइम एंड फिफ्टीन से फोर पॉइंट फाइव आ गया। तो इसका एरिया आ गया फोर पॉइंट फाइव। अगर इसका फोर पॉइंट फाइव है तो इसका भी फोर पॉइंट फाइव होगा, ठीक है। फोर पॉइंट फाइव एंड फोर पॉइंट फाइव दोनों के एरिया कितना हो गया, नाइन। तो हमको इसका एरिया भी पता चल गया। पहले हमने इसका एरिया फाइंड किया, फिर हमने इन दोनों के एरिया फाइंड किया, इन दोनों के एरिया कितना आ गया, four point five and four point five, ठीक है। याद आप कह सकते हो दोनों को मिला के नाइन हो गया। अब चलो हम इस रेक्टेंगल का एरिया फाइंड कर लेते हैं। रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, L into B, length into breadth. तो देखो ये यहाँ से यहाँ तक की लेंथ सिक्स पॉइंट फाइव है और ये हमको पता है ये वन है, ये मैं पहले ही बता चुका हूँ ये वन है। तो दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स पॉइंट फाइव की वन में तो सिक्स पॉइंट फाइव ही आ जाएगा। तो ये भी एरिया फाइंड हो गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसकी, नीचे जो है ट्रेपेजियम, इसका एरिया फाइंड करना है। तो देखो इसका एरिया कैसे फाइंड करेंगे, अब मैं इसका सॉल्यूशन दिखाता हूँ। सबसे पहले ये देखो सॉल्यूशन मैंने बता दिया है आपको, three upon four root eleven, या इसको आप पॉइंट्स में भी कर सकते हो। फिर हम अब इस ट्रेपेजियम का एरिया फाइंड करते हैं। तो देखो ट्रेपेजियम में क्या क्या गिवन है हमको, हमको ये गिवन है, ये कितना है टोटल टू, और हमको ये पता है कि ये वन था। अगर ये वन है और ये पूरा टू है तो साइड का मिला के वन बचेगा, और दोनों साइड में तो एक जैसा है तो ये भी हाफ हो गया, ये भी हाफ, पॉइंट फाइव इधर बचा, पॉइंट फाइव इधर बचा। अब देखो फॉर्मूला, अब ये पॉइंट वन पॉइंट फाइव है या कह सकते हो वन अपॉइंट टू है, और ये क्या है वन है। तो हम पहले हाइट फाइंड कर लेते हैं। हाइट कैसे फाइंड करेंगे, पाइथागोरस लगाएंगे। पाइथागोरस कैसे लगेगी, हमको पता है ये वन, ये वन है, ये हाइपोटेनियस है, तो वन के स्क्वायर में से अगर हम वन अपॉइंट टू का स्क्वायर माइनस कर देंगे, वन स्क्वायर में से वन अपॉइंट टू का स्क्वायर माइनस कर देंगे और उसका अंडर रूट कर देंगे तो हमको ये हाइट पता लग जाएगी, ठीक है।
तो ये कितना आ जाएगा, one minus one upon four solve करने पे रूट थ्री बाई टू। ये हमको हाइट पता चल गई रूट थ्री बाई टू। अब हम क्या करते हैं, ट्रेपेजियम के एरिया का फॉर्मूला लगाते हैं। उसका फॉर्मूला क्या होता है कि पैरेलल साइड्स का सम, ये वन है और ये हमको पता है ये टोटल टू है, टू एंड वन दोनों का सम थ्री हो गया, ठीक है, इनटू हाइट, हाइट कितनी है, रूट थ्री बाई टू है, इनटू हाइट कर देंगे रूट थ्री बाई टू, ठीक है ना, one upon two into parallel side का सम कितना हो जाएगा, three into under root three by two. अब इसको सॉल्व करते हैं तो कितना आएगा, three root three by four, ठीक है। इसको पॉइंट्स में सॉल्व करेंगे आप, अगर रूट थ्री की value one point seven three two रख देंगे तो पॉइंट्स में आ जाएगा, तो आंसर कितना आ जाएगा, अप्रॉक्स आ जाएगा one point three centimetre square, इसका आंसर आ गया। अब हमने सारे आंसर्स फाइंड कर लिए हैं, इन सबको हम अगर सम कर देंगे तो हमको टोटल आंसर यानी टोटल वैल्यू पता चल जाएगी। तो हमको बस यही करना है, अब सभी को सम कर देना है, तो सभी को सम कर देंगे यहाँ पर, तो ये वैल्यूज आएंगी, ठीक है ना, पॉइंट्स में यहाँ पे डेसिमल में आंसर्स लिखे हुए हैं, सभी को सम करके और ये आंसर आ जाएगा। आई होप समझ में आ गया हो क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन तो कैलकुलेशन है करना बाकी की, लेकिन मेन क्वेश्चन सॉल्व होता है कॉन्सेप्ट से कि हमको करना कैसे है। मेरे को वो है कि आपका वो क्लियर हो जाए, कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाए, ठीक है। तो आई होप ये समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।